रतलाम में पैदा हुए बाल हनुमान की तस्वीरें हुई वायरल, देखिए कैसे दिखते हैं हनुमान। तस्वीरें देख पहली नजर में आप डर भी सकते हैं, लेकिन जब सच्चाई पता चलेगी तो डर हो जाएगा काफूर। देखिए किसके परिवार में जन्मे हैं बाल हनुमान और हकीकत देखने के बाद क्या बोले वैज्ञानिक। इन दो तस्वीरों को गौर से देखिए और फिर इनमें समानता को तलाशिए। एक तस्वीर प्रभु श्री राम के अनन्य भक्त हनुमान की है तो दूसरी तस्वीर मध्य प्रदेश के ललित पाटीदार की है, जिन्हें लोग हनुमान का अवतार मानते हैं और लोग पूजा पाठ के साथ ही आशीर्वाद भी लेने आते हैं। ललित पाटीदार के इस स्वरूप को आप पहली बार देखेंगे तो डर जाएंगे, लेकिन हकीकत जानने के बाद हैरान रह जाएंगे। गांव के लोग ललित को हनुमान कहते हैं, जबकि डॉक्टर और वैज्ञानिक चौंकाने वाला तर्क देते हैं। बताएंगे ललित की पूरी कहानी, आप हमारे साथ आखिर तक बने रहिए। आखिर में ललित के बारे में हम एक ऐसी जानकारी देंगे जिस पर आपको भी भरोसा नहीं होगा। बाल हनुमान के नाम से विख्यात ललित पाटीदार की बात करें तो मध्य प्रदेश के रतलाम के रहने वाले बकटलाल पाटीदार के घर में जब पहले बेटे ने जन्म लिया तो परिवार खुशियों से झूम रहा था। सब बेटे की बलैयां ले रहे थे और सब आशीर्वाद दे रहे थे, लेकिन बच्चे का रंग रूप और बनावट लोगों को चौंका रही थी। अचानक एक दिन लोगों ने देखा तो कहा कि ये बाल हनुमान है और हनुमान जी ने अवतार लिया है। बस इतना ही कहना था कि लोग बकटलाल के बेटे की हनुमान समझकर प्रार्थना करने लगे। रोज लोग आशीर्वाद लेने लगे और देखते देखते आज सत्रह साल बीत गए। जहां गांव वाले बच्चे को हनुमान समझ रहे थे तो वहीं बकटलाल पाटीदार बच्चे के शारीरिक बदलाव से परेशान थे। जब उन्होंने ललित को डॉक्टर्स को दिखाया तो उन्होंने जो कहा उसने सबको हैरान कर दिया। ललित एक ऐसी लाइलाज बीमारी से पीड़ित थे जिसका इलाज ही नहीं बना था और ये बीमारी ऐसी थी कि पूरे शरीर पर बाल उगने लगे। आंख, नाक, मुंह, शरीर का ऐसा कोई हिस्सा नहीं था जहां बाल न उगे हों। सत्रह साल का ललित अब जहां बारहवीं का छात्र है तो वहीं सोशल मीडिया क्रिएटर भी है। ललित अपनी शारीरिक बनावट के लिए हमेशा चर्चाओं में रहता है। बहुत इलाज करवाया गया लेकिन ललित को कोई फायदा नहीं मिला। लेकिन एक डॉक्टर ने उम्मीद जताई है कि जब ललित इक्कीस साल का हो जाएगा तब उसकी प्लास्टिक सर्जरी करके बालों को उगने से रोका जा सकेगा। ऐसे में ललित जहां इक्कीस साल के होने का इंतजार कर रहा है तो वहीं परिवार के लोग अब भी इकलौते बेटे की इस हालत को देखकर परेशान रहते हैं। ललित को जहां बालों की जगह से कई बार उपहास का सामना करना पड़ता है तो वहीं और भी कई दिक्कतें होती हैं। खाना खाने में दिक्कत होती है तो वहीं देखने में भी कई परेशानियों का सामना करना पड़ता है और इन सब की वजह है बाल। वहीं ललित का कहना है कि कुछ लोगों ने उसे बाल हनुमान समझकर सम्मान भी दिया है तो कुछ लोगों ने पत्थर भी मारे हैं। रतलाम जिले के ग्राम नांदलेटा के ललित पाटीदार को देखने के बाद हर कोई आश्चर्य से भर जाता है। ललित हायर ट्राइकोसिस नामक बीमारी से पीड़ित हैं।
जो एक जन्मजात बीमारी है, लेकिन ललित को उम्मीद है कि इक्कीस साल की उम्र के बाद जब वो प्लास्टिक सर्जरी करवा लेंगे तो उन्हें इस बीमारी से निजात मिल जाएगी। ललित की ये कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। Bureau report, media Halchal.